हाई गाईज, वेलकम टूबी बैंकर, स्वागत आपका आज की क्लास में आज की वीडियो में, मैं हूँ फृती मैम और आज में लेकर के आ गई हूँ आपके लिए एक और नहीं जबरदस्त वाली क्लास, क्या होने वाली है आज की क्लास, आज पढ़ने वाले हैं रोज प्रय को मैंने लिया है, जिनका स्थमाल आप बहुत खूबसूरती से कर सकते हैं, तो चलिए शूरू करते हैं आज की क्लास, उसके पहले अगर चानल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, जल्दी से कर लिए चानल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करते वक्त ब के बारे में, free courses के बारे में, paid courses के बारे में, हमारी latest classes के बारे में, हमारी e-books के बारे में, और भी बहुत कुछ, तो जल्दी से message करिए और हमसे जुड़ जाएए, इसके साथ ही, आप कर सकते हैं हमें किसी भी social media sites पर follow, तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं, सबसे प करेंगे, तो आप सबसे पहला शबद आपके सामने है, do और उसके साथ लगा हुआ है, not, do के साथ क्या लगा हुआ है, do के साथ लगा हुआ है, not, do not का अर्थ क्या होगा, जब ये वाक्य में इस्तमाल होगा, तो क्या अर्थ होगा इसका, तो इसका अर्थ होगा नहीं, उस के बाद उसकी ending होगी, यानि कि अंत होगा उसका, ता हूं, ते हो, ते हैं, इससे इसका अंत होगा, मतलब वाकियो, कि शुरुवात में आपको नहीं दिखेगा, लास्ट में आपको ता हूं, ते हो, ते हैं, इस तरीके की चीजे दिखेंगे, आपको अंत में इन तीनों में स से आप खोजिये, मिल गया, तो कैसा हो गया यह, I do not eat, मैं नहीं खाता हूँ, I do not eat, बढ़ते हैं आगे, अब रूल जान लेते हैं इसका, कि do not का इस्तमाल जो है, इस्तमाल करने से पहले, रूल जानना बेहत बेहत जरूरी होता है, तो definitely रूल को जो है, हमेशा ध्यान रखा क रूल को जानना बेहत जरूरी होता है, जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, तो do not का इस्तमाल आप I, U, V, दे, किसी के भी साथ कर सकते हैं, जी हाँ, I, U, V, दे, किसी के भी साथ do not का इस्तमाल हो जाएगा, तो कैसे देखिए, कैसे करेंगे, हम लोग नहीं पढ़ते हैं, we do not read, हम लोग नहीं पढ़ते हैं, we do not study कर दीजे इसको, we do not study, हम लोग नहीं पढ़ते हैं, we do not study, we do not read, एक ही बात है, we do not study, हम लोग नहीं पढ़ते हैं, we do not study, बढ़ते हैं आगे, अगला है does not, D, O, E, S, does, उसके साथ लग गया not तो क्या बन जाएगा भई, does not कैसे इस्तमा है, ती है, मतलब शुरुवात में नहीं दिख जाएगा और आपको अंत में दिख जाएगा. ता है, ती है, चलिए इस्तमाल देखते हैं, वह नहीं खाता है, दिख गया आपको he does not eat जैसे हमने example में देखा तो यहाँ पर he के साथ इस्तमाल था तो he, she, it और किसी भी नाम के साथ आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं चलिए देखते हैं अगला शब्द हमारे पास did not did इसको पढ़ते हैं और साथ में लग गया not बन गया ये did not तो चलिए इसका इस्तमाल देखेंगे सबसे उसके पहले मतलब जान लेते हैं नहीं ता था, नहीं ते थे, नहीं ती थी, नहीं या नहीं ये नहीं यी इन सब में से कोई एक आपको जरूर से जरूर दिखेगा ठीक है चलिए इस्तमाल देखेंगे इसका या मैं नहीं खाता था या मैंने नहीं खाया एक ही बात है तो इस्तमाल कैसे होगा I did not eat, क्या दिखा अंत में नहीं खाता था या तो दिख गया या तो नहीं याद गया है ना मैंने नहीं खाया या दिख गया चिक हैं चलिए बढ़ते हैं आगे और रूल जान लेते हैं डिडनोट जो है वो बहुत ही अच्छा जो है शब्द है इसको इस्तमाल करना बहुत असान होता है क्यूं क्यूंकि इसका इस्तमाल आप सबके साथ कर सकते हैं I, you, we, they, he, she, it और किसी भी नाम के साथ आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं. चलिए बढ़ते हैं आगे अगला एक्जाम्पल देखते हैं वह नहीं गया अगला एक्जाम्पल क्या है हमारे पास वह नहीं गया He did not go, वह नहीं गया, He did not go, बढ़ते हैं आगे, अगला है will not, will के साथ लग गया, not, क्या हो जाएगा, नहीं उंगा, नहीं एंगे, नहीं ओगे, ये आपको दिख जाएगा वाक्य में, कैसे इस्तमाल करेंगे, चलिए देखते हैं, मैं नहीं खा उंगा, दिख गया आपको उ उंगा देखिए, मैं नहीं खा उंगा, I will not eat, मैं नहीं खा उंगा, I will not eat, will not का स्तमाल भी आप कर सकते हैं, सारे के सारे सब्जेक्स के साथ, यानि कि I, you, we, they, he, she, it और किसी भी नाम के साथ, आप इसका स्तमाल बखु भी कर सकते हैं, अगला है am, is, are, और साथ में not, यानि कि अगर इसको आप जोड करके देखें, आप इसको तोड करके देखें, तो आपको दिखेगा am not का स्तमाल, is not का स्तमाल, और are not का स्तमाल, ये तीनों शब्दों के साथ, जब not लग जाता है, तो कैसे स्तमाल होता है, इस चीज को आज हम लोग जानेंगे, तो कैसे हो फिर से सुनिए, नहीं रहा हूं, नहीं रही हूं, नहीं रही है, नहीं रहे हैं, नहीं रहे हो, नहीं रहा है, ये दिखेगा आपको, इस्तमाल देखते हैं, बहतर समझाएगा, मैं नहीं खा रहा हूं, I am not eating, मैं नहीं खा रहा हूं, I am not eating, बढ़ते हैं आगे, और यहां पेस्तमाल जानते हैं, am not कास्तमाल आप I ke साथ करेंगे, क्यूंकि M लगा हुआ है, तो ये सीधी सी बात है, कि I के साथ इसकास्तमाल हो जाएगा, are not कास्तमाल आप U, V और दे के साथ ही करेंगे, is not कास्तमाल आप he, she, it और किसी भी नाम के साथ ही करेंगे समझ आ गई बात चलिए बढ़ते हैं आगे is not का example देखते हैं वह नहीं पढ़ रहा है he is not studying वह नहीं पढ़ रहा है he is not studying are not का example देखिए examples जितने जादा होंगे आपको उतना बहतर तरीके से समझ आएगा वे लोग नहीं जा रहे हैं they are not going वे लोग नहीं जा रहे हैं they are not going बढ़ते हैं आगे अगला शब्द है हमारे पास was not और were not जी हाँ इसको आप अलग अलग तोड़के देखिए एक है was not यानि कि was के साथ जब not लगेगा तब और एक है were के साथ जब not लगेगा तब तो चलिए इसका meaning क्या होगा वो जान लेते हैं क्या हो जाएगा meaning नहीं रहा था नहीं रहे थे नहीं रही थी ये meaning है इसका नहीं रहा था नहीं रहे थे नहीं रही थी इस्तमाल देखिए मैं नहीं खा रहा था, I was not eating, मैं नहीं खा रहा था, I was not eating, बढ़ते हैं आगे, वह नहीं खा रहा था, He was not eating, बढ़ते हैं आगे और अब देखते हैं, वर के साथ जब इस्तेमाल होगा, तो कैसा दिखेगा? हम लोग नहीं पढ़ रहे थे, we were not studying, हम लोग नहीं पढ़ रहे थे, we were not studying, तो अब देखते हैं कि was not और were not का स्तेमाल आखिर होगा कैसे? तो was not का स्तेमाल जो है, आप I, He, She, It और किसी भी नाम के साथ आराम से कर सकते हैं, ठीक है? I के साथ, He के साथ, She के साथ, It के साथ, और किसी भी नाम के साथ, आप was not का स्तेमाल करेंगे, were not का स्तेमाल आप you, we और दे के साथ करेंगे, यानि कि you के साथ, we के साथ, दे के साथ, आप were not का स्तेमाल कर सकते हैं, चलिए बढ़ते हैं, आगे अगला शब्द है हमारे पास, will not be, यानि कि will है, साथ में not है, और आगे में बी भी लगा हुआ है, will not be, चलिए इसका मतलब जानते हैं सबसे पहले, नहीं रहा हुँगा, नहीं रहे होंगे, नहीं रही होगी, क्या होगा मतलब, नहीं, blank दिख रहा है, आपको यह understood है, नहीं रहा हुँगा, नहीं रहे होंगे, नहीं रही होगी, चलिए इस्तमाल देखते हैं, मैं नहीं खा रहा हुँगा, I will not be eating, मैं नहीं खा रहा अब देखते हैं आप किस के साथ कर सकते हैं तो आप सब के साथ कर सकते हैं I, he, she, it किसी भी नाम के साथ You, We, They इनके साथ तो करी सकते हैं जैसे I will not be He will not be She will not be It will not be कोई भी नाम ले लीजे manifestation Rohan Rohan will not be, you will not be, we will not be and they will not be इसके साथ आप इन सब के साथ आप will not be का स्तमाल कर सकते हैं will not be का स्तमाल आपको ऐसे भी ध्यान रखना जरूरी है क्योंकि ये कहीं न कहीं आपके language को जो है एक level up कर देता है तो इसका स्तमाल जरूर से जरूर किया कीजे जब भी आप अंग्रेजी बोले तो तो ये था will not be का स्तमाल और ये थी आज की class class कैसी लगी? कमेंट करके मुझे जरूर बताईए ये सारी classes जो हैं काफी जादा important classes हैं इन classes को जानना ये छोटी-छोटी सी चीजें हैं लेकिन बच्चों को यहीं पर problem आती है मतलब सीख जाते हैं एक थोड़ी सी basic learning जो है उनकी हो जाती है लेकिन basic learning के साथ-साथ अपनी knowledge को भी बढ़ाते रहना बहुत-बहुत जरूरी है और ये classes आपकी knowledge में additional dose का का काम करती हैं यानि कि आप सीख तो रही ही है spoken साथ-साथ थोड़ा-थोड़ा सा हलका सा dose जो होता है न वो जरूर आपको ये classes दे जाती है ताकि आप अपनी सीखी हुई जो language है उसको practice कर सके अपने knowledge को enhance कर सके तो ये वाली class वही वाली class थी classes आपको कैसी लगी comment करके मुझे बताईए class पसंद आई है जल्दी से कर दीजे like कर दीजे share नहीं किया है channel को subscribe तो जल्दी से कर लीजे और bell icon जरूर दबा लीजेगा ताकि जब भी ऐसी कोई class हमारी आए आपको जरूर से जरूर पता लग जाए इसके साथ ही आप जो है basic plus spoken English की course आपने अभी तक देखी complete की की नहीं की मुझे comment करके बताईए जिनको नहीं पता है basic plus spoken English course क्या है उनके लिए मैं बता दू basic plus spoken English का course जो है वो एक free 15 दिनों का spoken English का course है जी हाँ आपने सही सुना ऐसा नहीं है class 1 से लेकर के class 15 तक पूरी की पूरी प्लेयलिस्ट आपको मिल जाएगी आपके phone पर मिल सकते हैं आपको ये पूरी की पूरी प्लेयलिस्ट कैसे आप मगा सकते हैं स्क्रीन पर जो नंबर आपको दिख रहा है उस नंबर पर करना है आपको WhatsApp message लिख करके मुझे basic plus spoken English course और उसकी e-book चाहिए जी हाँ इस course की e-book भी available है तो आप अगर चाहें तो इस e-book को भी प्राप्त कर सकते हैं बस आपको करना ये है किस नंबर पर करना है WhatsApp message लिख करके इनी spoken English course अपने आप में एक जादूई course है जिसमें आपको मिल जाता है दुनिया का हर वो वाक्य जिसका इस्तेमाल कर सकते हैं आप अपने daily के spoken English में यानि कि daily की जो भी बाते आप करते हैं उनमें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें मिल जाता है आपको उन वाक्यों को बना पर WhatsApp मेसेज करें और मंगा लें इस कोर्स को अपने लिए अभी इसी वक्त इसके साथ ही ये तीनों किताबे बेहत जल्द आ रही हैं तो प्रतीक्षा करें और अगर आप जुड़ना चाहते हैं प्रीमियम या अगरे शुड़ना लें या वाट्स यूट जो कि प्रीमियम कोर्स है स्पोकें इंग्लिश का और आपको की वाट्सप की सहुलियत पर कराया जाता है इससे भैतर तो कुछ बहाएं नहीं सकता तो इसकीे जानकारी तो पर लिए कि प्ता हैं क्या कोर्स कितने दिनों के हैं आप कैसे सीखते हैं इसमें इसकी अगली बैच कप शुरू हो रही है क्लासस कितने बज़े आती हैं आप कैसे इनको देख सकते हैं कैसे इन क्लासस को अटेंड कर सकते हैं अगली बैच इसकी कप शुरू हो रही है आप उसमें मिशन ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं या कौर्स है बिल्कुल बेसिक कोर्स है अगर आपको थोड़ा सा भी लगता है कि ग्रामर जो है आपका डामा डॉल है याने की इतना अच्छा नहीं है ये कोर्स करके देखिए ग्रामर आपका पक्के तोर पर मजबूत हो जाने वाला है तो इसकी जानकारे भी इस नमबर पर प्राप्ट कर सकते हैं छोटे बच्चों को grammar सिखाना चाते हैं लगता है बहुत मुश्किल का काम है ये course करा के देखिए बच्चों को ये इतना अच्छा course है बच्चे खेल खेल में सीख जाते हैं उन्हें पता भी नहीं चलता कि वो पढ़ाई कर रहे हैं और उनकी knowledge strong होती जाती है तो इसकी जानकारी भी आप इस नमबर पर ले सकते हैं और ये है basic english drama and writing for school यानि की cd से बात है school जाने वाले बच्चों के लिए course है तो अगर आप school जाने वाले बच्चे हैं या आपके बच्चे school जाते हैं तो वो जरूर शिकायत करते होंगे आपके पास आग करके या आप अगर बच्चे हैं तो आप जरूर परिशान रहते होंगे writing section को ले करके writing section मतलब essay writing debate, writing letter, writing notice, writing post or making email, writing application, writing and what not ये सारी चीज़ें आपके writing syllabus में आती हैं और इसका एक proper syllabus होता है जिसको आपको एक बार खतम करना होता है उसके बाद देखिए आप कैसे बहुत ही जबरदस तरीके से mark score करते हैं writing section में और grammar तो इसमें आपको कराया ही जाता है वो तो complimentary समझ लीजे ये दोनों चीज़े जब आप कर लेते हैं तो आपके एक तरीके से English के paper की पूरी की पूरी समस्या solve हो जाती है चाहे आपका reading का section हो चाहे आपके literature का section हो चाहे आपके grammar और writing का section हो तो इसकी जांकारी पे आप इ जो शब्द आते हैं exam में antonyms हो, synonyms हो, higher vocabulary, high frequency vocabulary के शब्द हो चाहे हो आपका reading comprehension, basic, advanced, types of reading comprehension आते हैं जी हाँ आपने सही सुना बहुत तरह का reading comprehension होता है ये भी कराया जाता है इसमें साथे साथ basic grammar, advanced grammar तो कराया ही जाता है और latest pattern के questions भी बिल्कुल cherry on the top के जैसे कराया जाते है तो इस course को करने के बाद आपके अंग्रीजी के marks जो हैं सूपर्ब तरीके से बढ़ने वाले हैं तो इसकी जानकारी भी इस number पर आप प्राप्त कर सकते हैं जानकारी लेते वक्त इस बात का धियान रखेंगे कि course का नाम लिख करके ही जानकारी भेजेंगे जी हां लिख करक बात आप message करके ही जानकारी लेंगे आप साफ साफ हींगे कि आपको सुर्स कोर्स के बारे में जानकारी चाहिए फ्री कोर्स के बारे में चाहिए पेड कोर्स के बारे में चाहिए और लिख्ने के बाद 12-40 घंडो का वक्त लगता ही है रिप्लाई मिलने में 18невीन की working day हैसाoz तो थोड़ी से प्रतीक्षा की उमीद आप से करते हैं तो बिल्कुल प्रतीक्षा करें और अगर मेसेज कर दिया है निश्चिन्थ हो जाएं आपको एप्लाई जरूर जरूर मिलेगा, क्लियर हो गई बात? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Beemankar, Empowering Lights to Knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Beemankar.